चले अगली खबर करूख करते हैं बिला स्पोर से खबर आ रही है जहां डियड संग ने रैली निकाल लिए सक्षक वर्ती की मांग को लेकर या बर्ती रैली निकाल रहे हैं डियड और डियलेड अभ्यरतियों को प्रात्मिक सक्षक में के तौर पर भर्ती की मांग कर रहे हैं सुप्रीम कोट के आदेश का पालन करने के लिए डीडी डीएड अभ्यरतियों का साहिक सक्षक पदपर नियुक्ति के लिए ये रैली दिखा ली जा रही है और न्यायात्रा इसको नाम दिया गया है अमबेटकर चौक से नहरू चौक तक अभ्यरतियों निकाल रही है ये देखे पोस्टर बैनरों के साथ डीयड और डीयलेड अभ्यरतियों अपनी मंक को लेकर सुप्रीम कोट के आदेश का पालन करवाने के लिए ये रैली निकालने है ये देखे आगे बैनर में लिखा और प्रशासन के जम्यदार अदिकारियों की नजर इनकी समस्या के उपर फढ़ सके और इनको नयाय मिल सके इनकी मांगें बूरी हो सके इसी आशा के साथ सक्षक वर्ति की मांग को लेकर ये भ्यरति रैली निकालने है उन्यूस 24 मदबदेश शात्रिस गड़ आपका अपन समबादा था विरंद्र गया बई जुड़ रहे हैं विरंद्र रैली निकाल रहे हैं सिक्षक वर्ति की मांग को लेकर कौन पहुंचा है इन से मांग पत्र लेने के लिए ये ये रैली जो है वह अमबेटकर चौक से निकली हुई है और आप देख सकते हैं कि लंबी भीड जो अभ्यार्थी है उनकी लंबी भीड है और इन्होंने सालों तक लंबी लडाई लड़ी है पहले हाई कोट गया सुप्रिम कोट के सिंगल बेंस से डबल बैंस से इन्हो इनको सड़क पर उतरना पड़ रहा है, इनसे जानते हैं कि किस तरह की मांग है और लगातार हम इस मांग को उठाते रहे हैं, आपका क्या कहने हैं। इस पर कोई एक सिंगल नोटिस नहीं जारी की है, कोई आदेस जारी नहीं की है, हम पिछले एक साल से पीडित हैं और लगातार संघर्स करके एक साल से लड़े हैं, इसके बावजूद भी आज इस प्रकार से हम लोग आकर को रोट पे खड़े हैं। ये कही न कही नियाय व्यवस्था को, सरकार की मंसा को ये उजागित कर रही है। आगे लड़ाई जो है, आपकी जो है, आपकी जो लड़ाई वो किस दिशे में जाने वाली है, क्या करने वाले हैं, आगे किस तरह से लड़ाई लड़ेंगे हैं। हम जो है, लोक्तांति धंग से, सांती पूरा धंग से, जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती, तब तक जो है, आंदोलन करते रहेंगे, सांती पूराई जो नेता मंत्री हैं, उनके पास आप बार बार जा रहे हैं। क्या कहते हैं, पहले जब चुदाओ था उस दवरान तो कहा गया कि आपकी बरती कले जाएगे। अभी क्या कहते हैं। अभी उनका कहना है कि हम इस पर निड़ाय लेंगे। सबसे पहली बात यह है, कि जो विभाग, सिक्षा विभाग है, वो मुख्य मंत्री जी के पास है। हम लगातार मंत्रियों के माध्यम सी विधायकों के माध्यम सी गुहार लगा रहे हैं कि हमारी एक मुलाकात करा दे हमारी मांग जो है कोट का अदेश है उसको उन तक महुचा दे लेकिन आज तक हम पिछले चार महने में कम से कम 20 बार प्रयास कर चुके हैं अभी हाली में समयन नहीं पहुचा है हम भी भाग लगतार सुझने दे रहे हैं कि कोट के आदेश पाय होए आज लगतार चेह मैने से इसाभ लोगातार कोई गे घ्रह सुनव होता है कि और सरकार कोई एक्षे नहीं ले रही है यहां देखे जो हाई कोट काडर आया हुआ था उसके बाद सुप्रीम कोट ने भी माना है कि जो बीएट की न्यूपती हुई थी वो सुप्रीम कोट के डिसिजन के अधीन हुई थी और सबी राज्यों को 4 सितंबर 2023 को सबी राज्यों को सुचित कर दिया गया था विभाग को कि कि अंधिक्षा का जो व्यवस्था उसको सचारू रूप से चलाने के लिए उसी व्यवस्था के है टाट को सामिल कर गये था उन्होंने साब कहा कि प्रपांट पर नहीं दी जा सकती उसको बाद भी उसको दर किनार करके उन्यूक्ति दी गई थी जो कि पुरी तरह से कंडिशनल थी ये उनके न्यूक्ति प्रपत्र में भी लिखा हुआ था कि आपकी न्यूक्ति अइस थाई है जो भी कोट कादेश आएगा उसको पालन करना होगा उस समय भीएट धारियों ने हमारे भाई बहनों ने यथा सिग्र जैसी आप उसको वहाँ से हटाएं और यथा सिग्राम को न्यूक्ति प्रदान करें उसके बाद उनकी वैकल्पी प्रवस्था है उसको करते रहे रहे सुप्रीम कोट का आदेश आगया है आप बार-बार मंत्री से मुख्य मंत्री से मिलने की कवायत कर रहे हैं जब जाते हैं को कौन रोड़ा बन रहा है आपके बीच में और आपकी भरती के बीच में कौन रोड़ा उसको हटाया क्यों नहीं जा रहा है इस रोड़ा को हटाने के लिए क्यों तैयार नहीं है रोड़ा सर सिंपल सी सवाल है सर हमारे प्रदेश में सिक्षा मंत्री सिक्षा मंत्री लेकिन हमारे एक भी बात को हमारे एक भी आवाज को आज तक सरकार ने नहीं भागने एक सिंगल नोटी फिक्न जारी नहीं किया सर यह हमारे दुरुभाद की बात है हम एक साल से पिड़ा भटक रहे हैं सुप्रेम कोट हाई कोट में सारे हमारे एड़ो करने सब्सक्राइब बार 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 सर 21 अगास्ता दो अप्रेल आठ अप्रेल पंदा जुलाई 28 अगास्ता दोहट चोबिस मैं कितने केस के बारे में आपको बताओं यहां तक के दूसरे जजमेंट हुआ है उसको भी उठाया गया था वहां भी मतलब भी ठक हरक मान गए है कि आकर निफ्टी क्यों नहीं दे रहे हो हल क्या है इसका जब आपकी बाते होंगी अधिकारियों से मंत्री से नेताओं से क्या हल है कुछ हल बताते हैं कि इस विशह पे यह हल है और आगे हम लोग यह स्टिप लेने जा रहे है जो बीएट के अब वियर्थी है उनको बाहर किया जाएगा और आप लोग की भरती की कुछ तो हल निकाल रहे होंगे इतने जिनों तक कुछ वाटा बहुत अच्छा सर आपके मेडिया के माध्यम से आपने सबसे बहुत अच्छा लगए आपका आपने वह लोगा है करो बिल्कुल आपका नजर बना के रखेगा बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए आपका